Hello friends, welcome back to our channel. दोस्तों, आज हम फिर से एक और नए house design लेकर आए हैं जिसका 3D elevation आप सामने देख रहे हो। तो ये है 40 फीट बाई 30 फीट का ईस्ट फेसिंग house design. तो चलिए पहले इस घर का पूरा डायमेंशन डिटेल्स के बारे में बात करते हैं, उसके बाद हम इस घर के कंप्लीट वॉक थ्रू करेंगे और इस घर के पूरी इंटीरियर डिज़ाइन आपको डिटेल में दिखाएंगे। तो ये रहा घर का 2D नक्शा जो कि आप सामने देख रहे हो। इस तरफ है पूर्व दिशा जो कि इसका फ्रंट साइड है। हम इस घर पे यहाँ से एंट्री करेंगे इस मेन डोर के थ्रू। एंट्री करते ही यहाँ पर एक बड़ा सा स्पेस मिल जाता है। ये पूरी तरह से ओपन कंसेप्ट है। इस स्पेस को लिविंग एरिया की तरह इस्तेमाल करेंगे और यहाँ लेफ्ट साइड की तरफ यानी अग्निकोण पर रहेगा किचन और यहाँ पर आप डाइनिंग के लिए अरेंज कर सकते हो। ये सारे डिटेल्स आपको 3D design में मिल जाएंगे जो कि कुछ देर में आपको पता चल जाएगा। और इस हॉल का कंप्लीट जो डायमेंशन है वो है 30 feet 11 inch by 15 feet 11 inch. इस घर का एक्सटीरियर वॉल का थिकनेस है 10 इंच और इंटीरियर सारे वॉल का थिकनेस है 5 इंच। और यहाँ नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर पर ये रहा पूजा रूम जो कि कवर करता है 7 फीट बाई 4 फीट। और इसके नज़दीक यहाँ एक स्टोर रूम रहेगा या फिर एक छोटा सा गेस्ट रूम भी बना सकते हो इसको, जिसका साइज है 7 feet by 8 feet 2 inch. Horizontally 7 feet और वर्टिकली लेंथ है 8 फीट 2 इंच। इस रूम के लिए दो डोर्स रहेंगे, एक तो है यहाँ बाहर की तरफ और यहाँ एक अंदर की तरफ। इस घर के लिए बाहर की तरफ जाने के लिए दो डोर्स हैं, एक तो है पहला जो कि मेन डोर था और यहाँ एक सेकेंडरी डोर लगाया गया है, इसे आप कैंसिल भी कर सकते हो। और ये जो छोटा सा पैसेज है इसका विड्थ है 3 फीट। ये डिटेल्स आपको 3D में पता चल जाएगा, इसलिए बस आपको इस वीडियो को पूरी देखनी है। तो ये रहा कॉमन WC bath इस तरफ, जिसका साइज है 7 feet by 6 feet, horizontally 7 feet और वर्टिकली विड्थ है 6 फीट। इस ग्राउंड फ्लोर में आपके लिए दो बेडरूम्स है। तो इसका जो पहला बेडरूम है उसका साइज है 13 फीट बाई 12 फीट, काफ़ी बड़ा स्पेस है। और दूसरा जो बेडरूम है उसका साइज है 11 feet 2 inch by 12 feet. और इसके लिए ये रहा अटैच WC bath जिसका साइज है 7 feet by 5 feet 8 inch. और ये रहा इस घर के लिए स्टेयरकेस जिसका स्टेप का विड्थ है 3 फीट और ये टोटल स्टेयरकेस इस घर का 6 फीट बाई 12 फीट का जगह कवर करता है। और ये रहे सारे इस घर के कॉलम्स के पोजीशन, आप इस जगह पर कॉलम्स बैठा सकते हो। तो अब चलिए इस घर के 3D design देखते हैं। तो ये रहा इस घर का 3D design जिसमें आपको ग्राउंड फ्लोर के साथ साथ इसके फर्स्ट फ्लोर भी दिखाई दे रहा है। तो अब चलिए इस घर के ग्राउंड फ्लोर के वॉक थ्रू करते हैं। तो ये रहा आपके लिए ग्राउंड फ्लोर का डिज़ाइन। एंट्री करते ही ये रहा एक लिविंग हॉल, बड़ा सा लिविंग हॉल। पूरी तरह से इसको ओपन कंसेप्ट में रखा गया है और यहाँ पर आप डाइनिंग के लिए अरेंज कर सकते हो।
और ये रहा फर्स्ट फ्लोर की तरफ जाने के लिए स्टेयरकेस, उसे हम बाद में देखेंगे। तो ये रहा पूजा रूम ईशान कोण पर, और इसके नज़दीक यहाँ एक गेस्ट बेडरूम है। यहाँ पर आप एक सिंगल बेड बैठा सकते हो जिस तरह दिखाया गया है। और यह रहा सेकेंडरी डोर, इसके थ्रू हम बाहर जाएंगे। और यहाँ पर यह रहा कॉमन WC bath, जैसे कि आपको नक्शे में दिखाया था। तो ये रहा इस घर का पहला बेडरूम। इस रूम को पूरी तरह से सिंपल तरीके से डिजाइन की गई है। इस रूम के लिए यहाँ पर अटैच WC bath रखा गया है, जो कि आप देख सकते हो। तो अब चलते हैं नेक्स्ट रूम की तरफ। तो ये रहा दूसरा बेडरूम।
इस घर का डिज़ाइन आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट कर सकते हो। तो अब चलिए इस घर का टॉप फ्लोर को देखते हैं। तो इस स्टेयरकेस से होते हुए हम आएंगे फर्स्ट फ्लोर की तरफ। आते ही यहाँ पर एक बड़ा सा लॉबी मिल जाएगा आपको। यहाँ पर आपको बालकनी मिल जाएगा स्लाइडिंग ग्लास पैनल के साथ। और यहाँ पर एक मल्टीपर्पज़ के लिए रूम रखा गया है। और इस डोर के थ्रू हम जाएंगे आउटसाइड टेरेस की तरफ। यहाँ पर आपको एक परबोला डिज़ाइन मिल जाएगा। तो यही था आज का house design. ये डिज़ाइन आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट कर सकते हो। तो फिर मिलते हैं इसी चैनल के एक और नए वीडियो पे नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।